बहुत बहुत स्वागत है प्यारे बच्चों आप सभी का आज की इस वीडियो में और आज की ये special वीडियो class 11th का आपका जो हिंदी elective का subject है बच्चों यानि कि हिंदी एक्षिक का इसके लिए बहुत जादा important वीडियो होने वाली है चुकि जैसा कि आप सभी बच्चों को पता है कि एक दू दिनों में ही यानि कि 23 October 2024 को आपका हिंदी का जो मिट्रम के एक्जाम में बच्चों यह होने वाला है ठीक है तो आपके 23 तारीक के मिट्रम के एक्जाम के लिए हम लोग अपना एक most important जो sample question paper है इसी को discuss कर रहे थे तो यह जो video है हमारे इसी second sample paper के part number 2 की video रहने वाले और यह second sample paper आपके new pattern के recording है ठीक है जो नया pattern आया है आपके तेसारीक एक्जाम के लिए यह उसी पर आधारेत है तो आधा paper आपको part 1 में समझा दिया था अब हम part 2 को discuss करने वाले है और part 2 की खाशित यह है बच्चो की इस part 2 के अंदर इस video में इस sample paper में आव हम जो भी question discuss करेंगे वो सारे की सारे question one of the most important है selected है और repeated questions है जो कि आपके तेस तारीके मिटरम के exam में पूछे जा सकते ऐसे संभावने बनते इसलिए मैं कहा रहा हूं बच्चो video को end तक जरू देखना video को end तक देखने क के बाद अच्छी तयारी करवाने की मेरी guarantee है लेकिन end तक देखना question को अच्छे से समझना याद करना यह आपके हाथ में है तो आप बच्चो सुरुआत करते हैं और हाँ आपके 11 के हिंदी के मिटरम के exam के लिए हम जो भी आपके लिए 3 से लेके 4 जो sample question paper लेके आ रहे हैं उ ठीक है देखो हिंदी का paper आपका 3 घंटे काने वाला है और 80 नमर का रहेगा अब जो है ना paper के अंदर आपके 3 खंड होंगे खंड का और खागा और इसमें आपके 14 प्रश्ण होंगे सबसे पहला खंड का रहेगा बच्चो आप 8 बोध का इससे संबंदित 2 प्रश्ण होंग इससे संबंदित 5 प्रश्ण जिसमें रचनात्मक लेखन हो गया मतलब दिर्श लेखन हो गया परिपत्र पत्र प्रतिवेदन प्रेस विग्या पर जो कारिसुची होती कारिवर्यत होता यह सारी चीज़ें और इन सभीकों में समझा चुका हो तो टोटल जो है ना यह 22 मार् जिसमें अंत्रा भाग एक और अंत्राल भाग एक इसके जितने भी कोश्चन्स हैं यानकी साथ प्रेशन पूछ जाएंगे जिसमें आपके MCQ भी होंगे आपकी थ्योरी वाले कोश्चन्स भी होंगे और इसी में आपकी सह प्रसंग व्याक्याएं भी होंगी हर एक आज हम इस वाली वीडियो में समझने वाले हैं, तो सारे बच्चे इस वीडियो को completely end तक जरू देखना तैयारी बहुत अच्छी करवाऊंगा, एक बार पहले हम रिवाइज कर लेते, पिछली वीडियो हमने क्या डिसकस किया था, तो खंड का यान कि आपठित वो हमने डिसक किया था, जिस मैं देख सकते हो, कितने बड़िया बड़िया कोश्चन को आपने डिसकस किया था, इसके लावा, आपको मैंने द्रिशलेखन बताया था, कि द्रिशलेखन कैसे लिखना है, जैसे पुस्तक प्रशनी का द्रिशलेखन था, ठीक है, और फिर आपको मैंने बता करना है कारवरत कैसे तयार करना है तो यह सब कुछ मैंने आपको अच्छे से समझा रखा है ठीक है जैसे देखो प्रतिवीदन इस तरीके से लिखना है इसके लबागा कुछ कोशन आंसर से डायरी लेखन के बारे में संचार माध्यम के बारे में तो यह सारी चीज़ें आपको मैं समझा चुका हूँ पहले ही ओके तो चलिए वच्छो आज किस वीडियो को शुरुआत करते हैं जो हमारी खंड गाह की रहने वाले और यू गैस रेडी तो चलिए शुर अब ध्यान से रेखना सारे कोशन आपको अच्छे से समझाओंगा देखो बच्छो पहला हमारा कोश्चन है कोश्चन नमबर 8 इसमें क्या कहा गया है कि पठित का अव्यांश को ध्यान पूरोग पढ़कर दिएगे प्रशनों के लिए सरवादिक उप्युक्त विकल्पों का चेन कीजिए विकल्पोंवा चेन करना है यानि कि MCQ वाला रहेगा तोटल आपके मिट्रम के एक्जाम में चार कविताएं हैं ठेकर मतलब चार कवियों की कविताएं हैं वो छोटे छोटे पार्ट अलग वात है तो इन सभी की कविताओं से आपसे MCQ पूछे जाएंगे अब जैसे कि यहां पर पहली कविता है कविर जी की इनके जो पद है अरे इन दोहुन रहा न पाई इसके बारे में तो इसको पढ़ते हैं क्या कहा गया इसको देखेंगे तो कहा गया है अरे इन दोहुन रहा न पाई हिंदू अपनी करय बढ़ाई गागर चुन न दे यान तो कवीर जी का जो पहला पत है ना अरे इन दो हो रहा न पाई इसलिया गया अब इससे संबंदित पांच हमारे MC की होंगे जैसे कि पहला MC की हो हिंदू और मुसल्मान दोनों ने इस्वर प्राप्ति के लिए गलत मर्गों को चुना है हिंदू और मुसल्मान दोनों में ही अंद विश्वास और चुआ चूत जैसी बुराईया है यानि की का और खा ये दोनों हमारा सही होगा देट मींस गावाला जो अप्शन ये निकल किया जाएगा अब देखो ये क्या कहता है कि हिंदू मुसल्मान का प्रस्वर प्रेम का वंडन करें ऐसा तो कुछ ही नहीं तो मतलब की गावाला आपका सही है इसके बाद इस पैसेज में सबसे आखरी लाइन हमारी ये है कि कहें कवीर सुनो भाई साधू कौन राहा है जाई तो कवीर जी की दास की ये जो अंतिम लाइन है ये किस रहा की बात कर रहे है तो कवीर जी पता है किस रहा की बात कर रहे है एक ऐसी रहा जिसमें मानव धरम सर्वोपरी हो किसी अन्य धरम की यहां पर बात नहीं करते हैं कोई धरम सर्वोपरी नहीं है सिर्फ उसे मानव ध अब देखो थर्ड क्या कहता है कि हिंदू अपने करें बढ़ाई गागर चुवन न देई वैश्या के पायंतर सोए यह देखो हिंद भाई तो कवी जी ने इस लाइन के मादर्ण से जो हिंदू ध्रम में व्याप्त किस बुराई का वर्णन किया है तो हिंदू ध्रम में व्याप्त शुवा छुद यह जो है यह आपका correct है इसके लावा कवी जी ने हिंदू और मुसल्मान दोनों को ईश्वर के बारे में क्या कहा है तो दोनों को कहा है कि ईश्वर एक है चाहे राम हो या रहीम हो इसमें कोई भेज नहीं है ईश्वर शरवदा है यानि कि इश्वर हमेशा है हर जगह पर है और सभी प्राणियों के पिर ओलिया मुर्गा मुर्गी खाई इसके माद्यम से कवी दाजी किसकी निंदा करते हैं तो कवी दाजी जी भत्या और मास सेवन की निंदा करते हैं तो यहारों में दी जाने वाली बली की निंदा करते हैं मतलब की का और खा देट मींस कि आपका जो गा उप्शन है य और करवाऊंगा तो इन तीनों में ही आपके अब जो तीन कवितने और बच गई है ना उनके भी एमसी को करवा दूंगा तो इस तरीके से मान लो कि आपकी पूरी तयारी हो जाएगी अच्छे से है ना चलो आप देखते हैं अगले कोशन को ओके तो चलिए बच्चो आप देखे कोशन नमर नाइन्थ क्या कहता है कि काव खंड पर आधारित निमनी लिखेते तीन प्रश्णों में से इन्हीं दो प्रश्णों के उत्तर लगभग चालिस सब्दों में दीजिए यानि कि पेपर में आपसे टोटल जो है ना दो नमबर के टोटल तीन कोशन पूछे जाएंगे जिसमें से आपको कोई दो करने है ठीक है ना देखते हो न दो नमबर के दो कोशन लेकिन मैं यहां पे लिए हैं चार कोशन ताकि आपको एक चालियों कोशन क्या आपको यहां तो यहां पर साकाल की बाद की जा रही है, तो आप इस संब्ध में क्या कहना चाहोगे, एक तरफ निर्गुणता की बात है, लेकिन ये पर कहता है साकार प्रेम को, बालम यानि की एक मूत रूप है, तो अब इसके बारे में आप क्या कहोगे, तो हम कहेंगे, कवी जी भक्ति काल के निर्गुण प्रमपरा यानिकि वो यह नहीं कह रहे हैं कि एक जो इश्वर वो पती रूप में है वो सिर्फ यह कहना चाहते हैं कि आत्मा और प्रमात्मा का जो संबंद है उसको दर्शाने के लिए पत्नी और पती के नाम का सारा लिए है जो कि एक मात्र संकेत हैं यह उनके इश्वर के साकार प्रे प्रमात्म के प्रमात्म के संबन्द को बताने के लिए इसा क्या है जबकि कवीर का तो निर्गोन निराकार प्रव्रह्म की लिए प्रेम था था कैसे लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, देखो, सूर्दास, स्रंगार और वाश्रल के अदुतिय कवी हैं, दरसल कृष्णियों भक्त कवियों में उनका इस्थान सर्वो पर है, जब भी हम बात करते हैं, भगवान शिर्कृष्ण के भक्तों की, संतों की, तो इसमें सूर्दास इसका सबसे पह वाश्रल ये, बाल लीला, इन सभी से संब्दे थे, और ये सब के सब भगवान कृष्ण से संब्दे थे, सूर्दास का वाश्रल के अगर बात करने हैं, तो सूर्दास इसका कोना कोना जाका हैं, उन्होंने बाल कृष्ण की सरलता, उनकी चपलता, चंचलता, उनकी द्वा शोदा के द्वारा मात शने हैं इनका सहज चितन अपनी जो क्लाकरति उन में किया है उनके वाशल वर्णन में बालक की विविद क्लीडाओं का वर्णन हुआ है मात्र हिदय के उस्सा और उल्लास का मनभावन वर्णन भी है तो इस तरीके से सूदा स्रंगार और वाशल के अव्यक्ति प्रदान की गए यनकि बस्ति का चोटा सा गाउं है उसमे आवसाद यह जो चिंता है हो किल किन उपकरण के मार्दर से दिखाए गया हैं आओ समझें के से देखो बस्ति किसे जेकीश् of कért को द्वारा अव्यक्त किया गया है जैसे घरों में तिन की डिबरी जलाई जाती है जो रोशनी कम और धुआ अधिक देती है जो कि रोशनी कम धुआ जादे देती है तो इससे मतलब क्या प्रता चलता है लोगों के मन का अवसाद उनकी आँखों में तेयता रहता है और जाला सबुनता रहता है दूसरी और लाला के मन में उठने वाली दुविदा थी इसको अपने शब्दों में लिखिए ठीक है ना तो यह कोशन है आपका इसके प्रेक्टिस कर लेना अच्छे थे सिंपल सा सिंपल सा इसकांसर हो जाएगा कि लाला जोचता है कि मैं इतना इमानदार हूं इतना सब कुछ अच्छी मैनत करता हूं लेकिन फिर भी मैं अपने घरवालों के लिए धंक से कुछ कर नहीं पा रहा हूं और मैं जीवन में आगे नहीं बढ़ पा रहा हूं और अपनी दब से लिख सकते हो है ना तो यह तो करे कोशन अलग आ गया है आप उठके बाकी इसका अंजर आप तो प्रकार से विदा होते हैं तो कौन-कौन से तक्तों का वर्णान किया गया बच्चों आए characteristics की चोट सवेके में इन पानुज तक्तों का जब वो रोती है ठीक है ना और रोते हुरे तेजी से सांसें लेती है तो इससे उसका वायुतत्त विदा हो जाता है यानि कि तेजी से रोने के वज़े से हपक हपक की रोने के वज़े से सांसें भर भर की रोने के वज़े से तेजी से सांस लेने के वज़े से वायुतत्त वि रहते हैं और उदास रहते हैं ठीक है ना तो इससे आपके सरीर का तेज मिट जाता है जिससे अगनी तत्व चला गया इसके लावा सांसे भनने से रहने से तेज के घटने से सरी दुर्बल हो जाता है यानि कि जो भूम में तत्व है ये भी स्वाप्त हो गया आखिर में बचा है क्योंकि उसके अंदर भी आशा जाग रहते है कि एक बर ऐसा हो सकता कि वह मिलने आयस अपने में इस तरीके से ठीक है तो व्योग में कौन-कौन से तत्तों यहां पर बताए गए हैं और वह विदा कैसे लेते यह सारी चाहिए अभी आप टैंशन मतलो बच्चो आपके ल जाएंगे चलिए अगला कोश्चन देख लेते हैं बच्चो अब यहां पर है हमारी सैप्रसंग व्याक्या अब इसको बड़े द्यान से समझना क्यूंकि बहुत सारी बच्चों को डाउट होता है कि सजी हम काव्यांस की जो सैप्रसंग व्याक्या है यह कैसे करें तो काव खेले में कोई किसी का साथी नहीं होता है हरी हारी जीते हरी हारे जीते श्रीदामा बरवत ही करत्रसंग हरी हार चुके हैं श्रीदामा जीत चुके हैं और फिर भी हरी जी जो है वो गुस्सा हो जाते हैं जाती पाती हमते हैं बढ़ना ही ना ही बसत तुमारी च्छेया अब पास अधिक गाये हैं कि इसलिए तुम इतिकार जीचा रहे हो इसलिए तुम दाव निए दोगे क्या इसके लावा रूटी करी तासों को खेले रहे बैठे जही तो है यानि कि खेल खेल में जो रूट जाता है उसके साथ कोई नहीं खेलता है सूर दास्व खेल लो चाहत नंद जी की दवाई देखकर दावन देने के लिऎ तयार हुए थे इस तरीके से थीक है तो आईए अब इसकी सहफ्रसन्ग को करने के लिए याद रखेगा सबसे पहले आपको क्या करना है सबसे पहले आपके इसह कांवियांस के कि आपने किस्की व्यक्या कही हैं आपAll इस्में चान पॉइंट या छाते हैं एक हैता है सबसे पहले आपका संद्ध। कि इसको अच्छे से समझते हैं देखो सबसे पहले दिया गया है संदर्व जैसे के नाम से पंता चलता है संदर्व यानि कि आपको यह बताना है है यहापका जो काव जूरा शुबला पूरा यह जो पंक्तियां है यह कहां से लिए गए है यानी कि कवित है या फिर चैप्टर का नाम और उसके कविया लिख का नाम तो प्रस्तुत पंक्तियां कक्षग 11 के हिंदी विशय की किताब अंतरा के कविया खेलोन में को काको गुस्तईया इसे अव्तरित है और कविय का नाम का मनोहरी वर्णन किया है कौनसी बाल लेला कृष्ण जी खेल में हाने पर रूट गए हैं और बाल शुलब गुड के कारण वे खेलना भी चाहते हैं मित्रों के दौरा अनंद बाबा की दोहाई देने पर पुनहें खेलने को तयार हो जाते हैं इस समूचे प्रदिश का स्रीदामा खेल खेल रहे हैं जिसमें भगवान स्रीकृष्ण हार जाते हैं हारने पर भी वे स्रीदामा को स्रीदामा की दाउन देने के लिए तयार नहीं होते हैं और स्रीदामा पर क्रोधित होने लगते हैं अंकि स्रीकृष्ण खेल में हार चुके हैं स्रीदामा जीत कहते हैं कि तुम हम पर इतना क्रोद क्यूं दिखा रहे हो खेल एक ऐसी चीज है जिसमें ना कोई छोटा होते हैं ना कोई बड़ा होता है सब बराबरी के होते हैं स्रीधामा कृष्ण कहते हैं ना तो तुम हमसे जाती में बड़े हो ना ही हम तुम्हारी सरण में पड़े हैं तुम्हें इतनी एट यानि की अकड हमें दिखा क्यूं रहे हो हाँ चलो माना तुम्हारे पास अधिक गाये हैं जिससे तुम इतना अधिकाद जता रहे हो गाया देकर तो अधिकाद जताओगे खेल में रूठने वाले के साथ कोई भी खेलना पसंद नहीं करेगा ऐसा कहे कर गौल-वाल मित इदर उदर बैठ जाते हैं गुस्साओ के मुफला के हाला कि स्री किष्ण भीतर से यान की मन से खेलना चाते हैं लेकिन वो सिद्यामा के बास में जाके पता है क्या कहता है चलो म मैं दुबारा खेल रहा हूं लेकिन सिदामा कहते हैं हम नहीं मानते तो स्री कृष्ण दी नंद बाबा की दुहाई देते हैं और फिस सिदामा की दावयान की बाजी देने को तयार हो जाते हैं तो इस तरीके से यह जो वाशल है कृष्ण का वो यहां पर बताए गया है अब चित्रन है तो इस पद में बाल मनो विज्ञान खेल में रूठना इसको रशाएगा है भाव कैसा है तो भक्ती भाव है सखा भाव है वाशल लिरस है चंद पद है माधुर गोड है और अलंकार जैसे की हरी हारे में अनुपरास है दाउन दियो दुहिया में अनुपरास है है ना यह चीज़े और एक चीज़ बच्छो आपको साहितिक संदर रिखने का एक बिसिक फॉर्मेट बताता हूं टोटल ना आप चार से पांच चीज़े हर एक कविता में लिख दोगे तो आपको यह एक डेड़ नमर यह मिल जाएगा जैसे की सबसे पहले बता दोगे भा है तंगारों का उपयोग है माधुरे पद है चंद पद है और किसका वर्णन किया गया वह भी आप लिख सकते तो ऐसे इन पॉइंटों को याद करके लिख दोगे तो एक नमर तो आपका साहितिक संदर से बन जाएगा इस तरीके से अब इसी कोश्चन में कोश्चन 10 में हम सासन ही सो समीर गयो अरू आसुन ही सव नीर गयो अरू तेज गयो गुन ले अपनो अर भूम गयी तन की तन उता करी देव जिहें मिल बेही की आस की आस हुपास अकास रहो भरी जादिन ते मुक फेर हरे हसी हेर जियो जू लोहरी जू हरी ठीक है तो यहाँ पे हसी की चोड उससे यह लिया गया है तो आओ, आपको मैं इसको अच्छे से समझाता हूँ देखो, यहाँ पर सबसे पहले सेम वही बात करनी है, कि सुरुवात के तीन से चारवर्ड, सांसन ही सो समीर और आकरी के हरी जुहरी, तो पहले बताओगे बच्छे संदर्व, यानि किसमें कहां से लिया गया है, तो प्रस्तुत कव कवियान से फिर पंक्तियां, कक्छा 11 के हिंदी विशय की किताब अंत्रा, ठीक है ना, अंत्रा के कविया हसी की चोड़ से अवतर है जिसके कविया देव जी देव जी का पूरा नाम क्या है अच्छा, कोई बच्चा मुझे बताएगा कि देव जी का पूरा नाम क्या है जो बच्चे एकदम सही आंसर करेगा उस बच्चे के कमेंट को मैं हाट भी दिऊंगा, और हो सकेगा तो पिन भी कर दूगा अगर आपका राइट आंसर आया कि देव जो कवि है इनका पूरा नाम क्या है तो इस प्रसंग में क्या कहा गया है बच्चो देखो, प्रस्तुर पंक्तियों में महा कवी देव जी ने कृष्ण के हसी से घायल गोपी की विरह की अवस्ता का बड़ा ही मार्मिक वर्णन की है यानि कि कृष्ण जी की हसी से घायल गोपीयों की जो विरह अवस्ता है इसका मार्मिक वर्णन की है महा कवी देव के इनसार कृष्ण के वियोग में पंच महाभूतों से बनाये गोपी का शरीर एक-एक करके नष्ट होता जा रहा है और करमशाह वह मृत्तियू की तरफ बढ़ रही है गोपी की वेजना का वर्णन करती हुए महा कभी जी कहते हैं अब क्या कहते हैं? तो वो बाते आएंगी व्याख्या में ठीक है तो देखे क्या कहते है कभी जी कभी कहते हैं कि जिस दिन से स्री कृष्ण गोपी की सामने एक बार हसते हुए मुख फेर कर चले गए उसी दिन से नाइका व्रह में व्याकुल होगी दरशल स्री कृष्ण जी व्रेंदा वन से जब मतुरा जा रहे होते हैं तो उसी समय हुए से कृष्ण जैसे उसका हेद्य चुरा ले गए हो अपनी मुस्कान में उस गोपी का हेद्य चुरा ले गए हो तब ही से गोपी के सरीर के पंच उत्तों में से एक तत्व विदा होते चले जा रहे हैं जैसे कि व्रह अवस्ता में तेज तेज सांसे छोड़ने से इतना सब होने पर भी गोपी ने से कृष्ण से मिलने की आशा में आकाश उत्तों को बनाय रखें तो ह्याक्तों क्या सी गायव हो चुकी है मैं किष्ण को ढूंड ढूंड कर ठक चुकी है कि इस प्रकार से आपको इसकी व्यक्षा करनी है और व्यक्षा करनी कैसे तो सारी किश्शारे भिए प्रवय क्रhe time मैं समझा दिए ठीक है पहले आपने अपने संदर इसमें यमक है, मोफेल ना मुहावरे का अपयू किया गया, तो मुहावरों का भी उपयू किया गया, यह भी आप बता सकते हैं, ऐसे करके, है ना, तो इस परकास से आपको समझ में आ गया, एक बास सारे बच्चे इमानदारी से कमेंट में मुझे बताओ, आपको लिखना है, question number 10, और लिखना है, yes sir, तो इसका मतलब आपको सहप्रिसंग व्याख्या जो है, यह अब लिखनी आ गया, मैं समझ जाओंगा, ठीक है, तो आपको लिखना है question 10, yes sir, तो मैं समझ जाओंगा, कि हाँ, आपको सहप्रिसंग व्याख्या लिखनी आ गया, इतना ही नहीं, अभी पार्ट की जो सहप्रिसंग व्याख्या है, यह भी आपको मैं बताऊंगा, बस आप end तक इसको देखते रहो, ठीक है, चलो, आप शुरुवात करेंगे अपने अगले question की, question number 11, अब देखो, question 11, 12 and 13, यह तीनों ही question जो है, यह होंगे हमारे पार्ठों से सम्मंद जिसे हम ब आप्टर बोल सकते हैं, आप चलो देखते हैं, तो question 11 क्या कहता है, कि निमनलिखित, पठित गर्द्यांश को ध्यान पूरुक पढ़कर दिये गए प्रशनों के लिए सरवादिक उप्युक्त विकल्प का चैन करो, जैसे कि पहला कहा गया है, एक सेकेंड, इसको पहले पढ और उसके पती मुन्शी जी वो पूरा काम कर लेते हैं, खापी लेते हैं, मतलब खाना हो जाते हैं उनका पूरा, उसके बाद में शिद्धिश्वरी मुन्शी जी की ही जूठी थाली लेकर चोकी की जमीन पर बैठ गए, बटलोई की डाल को कटोरे में उडेल लिया, पर व की ही रोटी बची थे, जो की मोटी भद्धी और जली उस रोटी को जूठी थाली में रखने जाही रही थी, कि अचानक उसका ध्यान उसारे में सुए प्रमोध की और आकाशित हो गया, जैसे वो रोटी रखने जारी थी, वैसे रेखना उसारे में उसका सबसे चोटा एक टक देखा, फिर रोटी को दो बरवाट टुकड़ों में विवाजित कर दिया, एक ही रोटी थी, उसको भी तोड़ दिया, आए हाए रही ये गरीबी, एक रोटी है, उसको भी तोड़ दिया, एक तुकड़े को अलग रख दिया, और दूसरे तुकड़े को अपने टप टप आसु चुने लगे घर की जो मद्यमवर्गे दरिदता है जो भू की क्या नाम है अनाच का आभाव है इन सभी की वज़े से वो इन सभी का कारण खुद को मानती है ठीक है ना और इसलिए इन सभी दुख को जहलने के वावजूद भी वो हाला कि लड़ती तो रहती ह कि उसके आखों से आसु टप टप चुनी लगे ठीक है अब इसमें कोशन क्या बनेंगी वच्चो देखो पहले कोशन है कि दोपहर का भूजन कहानी में समाज के किस वर्ग का यथात चेटन है तो पूझी पति वर्ग है नहीं उच्च मध्यम वर्ग है नहीं माक्सवादी बलकर की एक मध्यम वर्गय परिवार की कहानी है । कोशन नुबर हमया रहे है यहां पर सेकेड इसमें कहा ग्या है कि भोजन करते समय मुंसी जी ने अपनी पत्नी शिद्योश्री की और अपरादी भाव के लिए, स्वेम को जिम्मिदार मांन रहे थे क्यूंकि उनकी चच्टनी हो चुकी ती उस दिभाग से, इसलिए अब वो पैसा नहीं ला पा रहे थे, पैसे को जिसे घरमे दिक्कतें आ रहे थी और इन सबी सिच्ययोशन के लिए वो सेम को जिम्मेदार मानने थे वो इसलिए कानिकी निगाओं से अपनी पत्नी को देख रहे थे अगला कोशन कि सिद्यश्वरी के पती का क्या नाम था ठीक है तो सिद्यश्वरी के पती का नाम है मुंशी लेकिन क्या मुंशी मुंसी चंद्रिका मुंसी चंद्रिका प्रशाद या फिर चंद्रिका मुंशी क्या नाम है इनका पटापट से उता हो कहानी में अगर आपने पढ़ा होगा ध्यान से ध्यान दिया होगा तो आपको पता होगा सिद्यूश्वरी के पती का क्या नाम था ब बोजन करते समय रूटी का पहला ग्रास मुह में रखा तब उसके आखों से टप टप आशु चुने लगें ऐसा क्यूं क्यूंकि अपने घर की परिस्तियों एवं पेट भर भोजन ना मिल पाने के दुखी की वज़े से पहले तो सिच्वेशन जैसे थी घर की उन सभी की वज रहा है इस दुखी वज़े से और तीसरा मन की अंदर की पीड़ा थी जो कि उसके आंसुओं के रूप में बहार आगे बच्चों ऐसा कई वार होता है कि जब बहुत ज़्यादा उदासु बहुत ज़्यादा चिंते तो बहुत ज़्यादा दुख हो दोने से आपका मन हलका हो जाता है ठीक है तो यहाँ पर जो है ना उप्रुक्त शभी ये आपका एकदम करेक्ट आंसर है अब इसके रहावा आकरी कोशन कि दोपहर का भोजन कहानी का मूल स्वर का है यानि कि मूल स्वर इस दोपहर की भोजन की कहानी का क्या है क्या है वो ची मूल स्वर फटा ये संगर्ष को दशाय गया है, इस तरीके से, ठीक है, तो गावाला जो option है, ये आपका यहाँ पे हो जाएगा बच्चो, तो इस तरीके से question number 11, आई भूब आप समझ गये होंगे, है ना, चले, आप देखेंगे अपने अगले questions को, जो की हमारा question number 12, अब इसमें क्या पूछा answer देना है, लेकिन, यहाँ पे देखो, मैंने चार question लिये हैं, ताकि आपको एक question और समझा सको, extra, तो पहला question क्या है बच्चो, पहला question कहता है, हामिद के चिम्टे की उप्योगिता सिद्ध करने के लिए, क्या-क्या तरके दिए ये बताए, यानि कि हामिद ने जब की उप्योगिता सिद्ध करने के लिए, कई सारे तरके दिए थे, अब कौन-कौन से थे, तो इनको रिखो, सबसे पहला, हामिद कहता है, अरे सुनो, तुम सबसे बड़े काम की चीज है मेरा चिम्टा, उन्होंने कहा कैसे, तो हामिद ने वोला, चिम्टे से, जो गरम तब बाल भी बांका नहीं होगा, चिम्टे को देखकर, मेरी अम्मा यान की अमीना खुश हो जाएगी, वह मुझे दुआइं देगी, चिम्टा एक खिलोना भी है, और इसे कंधे पर रख लो, तो बंदूक है, हाथ में ले लो, तो फकीरों का चिम्टा है, और इसे मजीरे का का हम भी लिया जा सकता है, चिम्टे का कोई भी बाल बांका नहीं का सकता है, तुमारे खिलोने मेरी चिम्टे का अगए, कुछ भी नहीं है, इस परकार, चिम्टा खिलोनों का बास सहा, रुस्त में हिंद शिद्वा, तो बच्चो, पेपर में, अगर कोशन ऐसे आ जाता है, क चिम्टे की उपरित्या सिद्व करने के लिए तर्क और उस्त में हिंद, दोनों में ही एक ही आंसर आपको लिखना है, ठीक है, चलिए, अब इसी में सेकेंड कोशन है, बच्चो, कि दोपहर का भोजन शीर्षक की सार्थकता, इस पस्ट कीजिए, तो दोपहर का भोजन जो मार में चितरण है, इस परिवार की इस्तिती इतनी दैनी हो गई है, कि घर में खाने के लिए पूरा भोजन नहीं है, इस कहानी का पूरा गटना करम, दोपहर के भोजन के समये घटित होता है, जो कि कहाने की मूल समवेदना को प्रभावी ढंग से अव्यक्त करने के लिए घर के मुखिया विरोजगार हो गए हैं, अब इस से परिवार को किस-किस प्रकार की समस्थाँ से जोजना पड़ता है, यह बताएं गया है, दोपहर के समये घर के सभी सरथ से एक के बाद एक घर आते हैं, और परिवार की इस्तिती और अपने संगस के प्रकारांतर रख से से दोती है पूरा घटना क्राम दोपहर के समय में ही होता है और यह चीज़ें थे अब देखते हैं इसका तीसा कोशन क्या कहता है बच्छो कि टॉर्च बेचने वाले पार्ट में पांच साल के बाद जब दोनों दोस्तों की मुलाकात हुई तो वो किने सिच्वेशन में किन क दोस्त थे इननोंने का कि हम यहीं इस जिगर मिलेंगे तो दूसरी बार 5 जब दोनों की मुलाकात हुई थो किनपर सिच्वेशन में हुई तो आओ देखते हैं तौुलेट बिचने वाले दभा बगरा करते हैं, तो एकदम मस्त मंच में बैटे हुए है, और वो भाशन्ट दे रहे हैं, और लोग उनको सुन रहे हैं, उसने ये देखा, कि ये सादू जो है, लोगों को अंदकार का डर दिखा रहा है, यानि कि भीतर, आत्मा की भीतर जो अंदकार है, इसका डर के प्रिकास में उन्हें आने के लिए कहता है उस सादू की बात को सुनकर पहला में ते हस पड़ा अभी पता नहीं है उसको कि यह उसका दोस्ती है लेकिन वह हस पड़ा लेकिन जब हुआ है उसके निकट आता है सादू जो वेस्पूसमें बैठा हुआ था तो उसे पता चलत कमपणी को बीच रहा होता है मतलब सुरच आप कम्पणी जो होती है इसकी तो बेच रहा होता है एक बेचता है आत्मा के ग्दोर से और पास नों कि मुलाकात कैसे होती है इंडिग वाट समझे होंगे है नreu ब्देख लेते हैं हम लोग इसके आखरी के और तो यह कहता है गूंगे में मम्ता है गूंगे में अनुभूती है गूंगे में मनुश्यता है काने की अदार पर इस वाकिकी विच्छना कीजे तो गूंगे में मम्ता कैसे है सहानुभूती या फिर अनुभूती कैसे है और मनुश्यता कैसे यह बताना है तो आओ समस्य चे त प्रतिकार नहीं करता है यानि कि वो चमिली का गुसा तो होता है लेकिन कभी उसका प्रतिकार यानि कि उसको गलत नहीं बोलता है दूसरा गुंगे में अनुभूती है यान कि समझे है उसमें कैसे वह सब समझता है वह सब जानता है हाला कि कुछ सुन नहीं सकता कुछ बोल नहीं सकता लेकिन मनुष्य की व्याभारिक चेश्टा को समझतो लेता है तथा मन के भाव को पढ़ लेता है गुंगे में मनुष्य लिकिन उसको अपना हांथ रोक लेता था तो इस से पता चलता है उसके अदर मनुष्यता है अनुभूती और मनुष्यता इसंतरीके से थी, उपकी आई होप रहल और समय यह चुका होगा तो इस तरीके से question number 12 जो था बच्छो गड़्य खंड पर आधारे तीन तुर्शन के उत्तर लिखिए तो ये भी आपको मैंने आपे बहुत अच्छे से समझा दिये हैं बच्छो ठीक है आई उप आप समझ गए होंगे चले अब बात करते हैं अगले question की जो कि यहां पर दिया गया है कि आपको एक गड़्यांस दिया गया है आपको इसकी सय प्रसंग व्याक्या करने तो गड़्यांस है बच्छो गूंगे वाले chapter से रांगे रागप का ठीक है ना और यह गूंगे अनेक अनेक हों संसार में भिन भिन रूपर में च्छा गए हैं जो कहना चाहते हैं पर कह नहीं पाते जिनके हिर्दे की प्रतिहिंसा न्याय और अन्याय को परक कर भी अत्याचार को चुनौती नहीं दे सकती क्योंकि बोलने के लिए स्वर होकर भी स्वर में अर्थ नहीं है क्योंकि भे असमत हैं, यानिकि हम समाज में अर्था चाहर होते तो देख लेते हैं, हम चाहते हैं कि उसके अवरोध करें, लेकिन फ्रिवियम चुप रहे जाते हैं, तो यही बात हैं आप भी बताई गई है, अब इसकी कैसे व्यक्या करेंगे, तो सेम वही प्रोसेस अपनाना है जो कि अभी आपको मैंने बताया तो सुर्यवात के 3-4 वर्ड और आखरे के 3-4 वर्ड और बीच में यह लाइना जाएगी तो सबसे पहले बताओ कि वच्छो संदर्व क्या है तो संदर्व क्या है प्रस्तुत पंक्तियां कक्छा 11 के हिंदी वि विक्तित्तों के विशय में सोच रही है जो आबाज होते हुए भी गूंगे के समाज सुसण सहते हैं यानि कि उन लोगों के बारे में उस समाजी के इस्तितियों के बारे में सोच ली लोगों के बारे में जो कि आबाज है उनके पास फिर भी वो गूंगे के जैसे सुसण क सहते हैं ठीक है अब व्याख्या करेंगे तो यहाँ व्याख्या ऐसे लिखेंगे वच्चो कि लेखक कहते हैं कि चमेली गूंगे के बारे में सोचती है कि इस प्रकार की गूंगे पूरे संसार में विद्यमान है जो अपनी बात कहने में एसमत है चमेली क्या कहती है क्या सोच कुछ है प्रणतो अपने लाचारी के और कुछ कहने से रूप eff discern करते हैं क्यूंकि उनका विश्थ सबन्हों पार्थ क्या कुंकि नयाय को यह सभी अपने साथ हिंसा करने वालों को जवाब देने की इच्छा चमता रखते हैं, इसलिए तो कहानी में अपने देखा था गुंगा जो है ना, वो पिटना नहीं चाहता था ठीक है ना, भले वो मार खा के वापस आ गया लेकिन वो हिंसा करने वालों को जवाब देना चाहता था, भले पिटके आ गया ऐसे गूंगों के अत्रिक्त और भी गूंगे हैं और ये जीवन में सोसन जेलते रहते हैं बिल्कुल गूंगे के समान है और इसके अवरोत तक कोई नहीं करते हैं समाज में जो बड़े बड़े पूझी पती वर्ग हैं वो गरीब लोगों का ठीक है अन्याय को देखकर भी उसके खिलाफ कुछ नहीं बोलते हैं ये चीज़े हैं तो व्याक्या होगई आपकी अब बताएंगे साहितिक सौंदर वच्चो कावियान से जब आता है न तो उसमें काविगत लिखेंगे और जब गद्यान साएगा तो साहित्तिक लेखेंगे तो क्या बताएगा है चित्रण है समाज की समवेधन हिंता भाषा खड़ी वोली का प्रयोग है वेंग्यात्मक्षर्णों की बहुलता है वेंगे की आगया रोचकता है अन्याई को देखकर चुप रहने वालों को भी गुंगा कहा गया है इस कहाने में ठीक है ना? इस तरह के सा आपको ये बताना था तो I hope साहित्तिक सौंदरिक के बारे में ये point आपका यहां पे हो गया और ये हो गई आपकी स्यप सिंग व्याक्या complete बच्चो तो मेरे हिसाब से यहां तक आपको सारे डाउट आपके clear हो चुके होंगे चलिए अब हम बात करेंगे इस paper के सबसे आखरे question के और बहुत important है इसमें क्या कहा गया है question 14th में जो आपकी अंतराल भाग एक कितावा ने इसलिए गया है तो दिये गया प्रश्णों में से किनी दो प्रश्णों के उत्तर लगवक शो सब्दों में लिखिए basically पांच नंबर की दो question है अब पांच नंबर का question है तो आपको answer sheet का जो आपका front page है इतना तो लिखना पड़ेगा तो यहां पर है तो उस में उसकी drawing class यान की चित कला की कक्छा चल लगी होती है तो उसी चित कला की कक्छा में उसकी ये कला सबसे पहले उबर का समने आती है दरसल होता यह है कि एक दिन चित कला की कक्छा में जो उसके master होते हैं वो सभी बच्चों उसे कहते हैं, कि देखो बच्चो, मैंने ब्लेक बूर्ड पे एक चडिया बनाई है, तुम लोग भी अपनी स्लेट पर इस चडिया को बनाव, ठीक है? तो सभी बच्चे स्लेट पर उस चडिया को बनाने रखते हैं, लेकिन पूरी क्लास में केवाल लेखक ही ऐसे थे जिने उस चडिया का प्रतिली पी उस चडिया की जो चितरता है उसे हूब हूँ अपनी स्लेट पर उताद दिया इसके लिए उसे इस टेस्ट में 10 मैं से दसंक मिले और तब अध्यापों को यह ऐसास हो गया कि इसके अंदर एक कलाकार छपा हुआ है तो कहानी के पहले बड़ोदा के बोर्डिंग स्कूल में ही उसकी जो विसेस्ट है वो निखर के आती है ठीक है इसके अलावा बच्चो यहाँ पर अब हम से पूचा गया है कोस्चन नमबर सेकिंड कि दुकान पर बैठे बैठे भी मकबूल के भीतर का कलाकार उसके किन-किन क्रियकलापों से अविक्त होता है यह दुकान पर बैठा था चाचा मुरा दली की लेकिन फिर भी उसके अंदरे कलाकार की क्रियाँ अभी भी चल नहीं थे वो क्या क्या करता था ऐसे कारेकलाब बताओ तो आए देख लेते हैं देखो इस तरीकें से लिखेंगे दुकान पर बैठे बैठे भी मकबूल की कलाकारे मकबूल जो था ये दुकान पर बैठने के बाद भी ड्रॉइंग और पैंटिंग में अपना सराध्यान रखता था गेहों की बोरी उठाने वाले मजदूर सिजदे के निशान डाड़ी से युक्तपठान बक्री के बच्चे का इसका चीज़ भी बनाता था इसके अलाबा एक पॉंट ये भी आ जाएगा बच्चो की मकबूल ने एक फिलम देखी थी सिंगड इस फिलम से मतलब सिंगड फि अब उसी दुकान पर रहकर बनाए थी अपने चाचा मुरादले की दुकान पर बैट करी ठीक है तो यह हो गए आपके इतने बड़े अब इतने बड़ा आंसर लिकुए तो पांच इनमर तो मिली जाएंगे असानी से एक आखरी कोशने बच्चों हमारा यहां पे कि हुसेन की कहानी अपनी जुबानी ठीक है न यह एक उद्धेषश पूण रचना है इस कतंपर पाट के धाब पर अचार कीजे यान कि जो कहानी है हुसेन की कहानी अपनी जुबानी यह एक उदेश वाली रचना है कैसे है तो आओ समझते हैं अच्छे तरीके से देखो हुसेन की कहानी अपनी जवानी ये है बच्चो एक उद्देश पूर्ण रचना अब कैसे है देखो सबसे पहला पॉइंट दरसल ये है आत्मकथा स्वैम लेकर के द्वारा अपने जीवन के वर्णन को करते हुए लिखे गए यादि विद्ध्यार्ती जीवन में प्रतिवा विकास का सही अवशर और सही दिशा मिल जाए तो विद्ध्यार्ती की जीवन को द्arth पूरा हो जाता है यानि कि जब अभी आप विद्ध्यार्ती हो अगर आपके जीवन को एक शही अवसर मिले और सही दिसा मिल जाए तो डेफिनेटली आप अपने जीवन का उद्देश पूरा कर सकते हैं अतहा अभिवावक सिक्षक इन दोनों को ही अपने बच्चे को सेक्षड कियोगिताओं से इत्र प्रतिवा को पहचान कर उसके विकास में सहयोग देखकर उसके उज्जल भविश का मार्ग प्रसस करना चाहिए जैसे कि इसके जो पिताजी थे हुशेन के उन्होंने देखा कि मेरे बेटे को ना कलाकारी अच्छे से आती है तो उन्होंने उसके लिए कलर विगरा बंगवाए और उसके कलाका सम्मान किया ठीक है ना तो ऐसे ही हम सभी के अविवावकों को हमारे सेक्षकों को केवल सेक्षड की योगिताओं के अलावा जो हमारी प्रतिवा है जो हमारी स्किल है इसको भी आगे विक्सित करवाना चाहिए ताकि हम भविष में एक नए मारक को कुछ उन सकें और हमारा एक नए भविष का निर्माड हो ठीक है जरूरी नहींगी कॉपी किताब लिखने से पढ़ने से अच्छे मार्क्स लाने से जिन्दगी बनेगी एक इसकिल भी होनी चाहिए और आज के टाइम पे इस modern world में भाई इसकिल बहुत जाता जरूरी है ओके बच्छो तो इस तरीके से आज के इस पेपर का जो हमारा एक सेकेंड हाँ खंड नंबर खा था बच्छो पार्टे पुस्तक अंत्रा और अंत्राल का टोटल 40 मार्क्स का वो यहाँ पे कंप्लेट हो गया है ठीक है तो बस आज किस वीडियो के लिनता है इतना ही जिन बच्छों ने पिछली वीडियो नहीं देखी है आप सभी से मैं फिर्शे कहूंगा पिछली वीडियो को जरू देखो क्योंकि इसमें आपको पत्र लिखना मैंने बहुत अच्छे से समझा रखा है एक्दम ऐसे समझो कि एकी बार ऐसा समझा दिया कि एकी बार में समझ जाओगे ठीक है ना जैसे अधिकारी को पत्र लिखना है तो अधिकारी के लिए देखिऊ किस तरीके से मैंने लिखा हुआ है कैसे address लिखना है ठीक है विशय क्या रहेगा फिर आपके लिए एक जो job letter है प्रत आवेदन पत्र है वो भी लिख रखा है मैंने कितने अच्छे तरीके से even आपको जो प्रतिवीधन है ये कैसे तैयार करना है कारिवरेद तो प्रतिवीधन के लिए topic देखिए मैंने लिख रखा है और इसको solve भी किया हुआ है इसके अलावा आपका जो कारिवरेद था उसको भी लिखा हुआ है और जो important question थे आपके विखते मादन हो कि वो भी लिख रखे हैं डारे लिखन के क्या-क्या फाइदे होते हैं संचार के प्रकार क्या-क्या होते हैं सारी की सारी चीज़े हैं बहुत अच्छी सा आपको समझा रखे हैं ठीक है तो चली बच्चो आज की इस वीडियो को यह पर end करते हैं I hope आप सभी को यहाँ पर class 11th का आपका Hindi elective यानि की Hindi एक्षिक का जो midterm का exam होने वाला है इसके तैयारी के लिए आपका जो दूसरा और most important sample वे ता वो यहाँ पर complete हो चुका है अब आप सभी को अगर ये वीडियो अच्छी लगी है समझ में आ गया सरी चीज़ें तो फटा फट से इस वीडियो को लाइक करो अपने सभी दोस्तों में ज़ादा ज़ा रश्यर करो और हाँ all the best आपकी midterm के exam के लिए comment वर्क से अपना feedback बता के ज़रू जाना मिलते बच्छों आप से एक लिए वीडियो में तब तक के लिए पढ़ते रहे अपना एक्षा लिखेगा बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंद जैभारत वंदे मातरम